हमारे देश में राष्ट्रपति का चुनाव बड़ा ही दिलचस्प होता है और आप इस चुनाव के जरिए विभिन्न राजनीतिक दलों की मानसिकता, विचारधारा, सिद्धांत और स्वार्थ का पता आसानी से लगा सकते हैं। ज़्यादा नहीं, पिछले दो तीन चुनाव को ही आप अध्ययन कर लें या आकलन कर लें तो स्थितियां स्पष्ट हो जाएंगी कि किस प्रकार राजनीतिक दल अपने राजनीतिक फायदे के लिए राष्ट्रपति चुनाव के दौरान उम्मीदवारों का विरोध या समर्थन करती है। नमस्कार, bihar Tak में आपका स्वागत है। तो देश में राष्ट्रपति के चुनाव हो रहे हैं और दोनों तरफ से उम्मीदवारों की घोषणा भी हो चुकी है। एनडीए की तरफ से श्रीमती द्रौपदी मुर्मू हैं, तो विपक्ष की तरफ से पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा। इस बार के चुनाव में खास तौर पर देखा जाए तो पिछले दो चुनाव में जैसा हो रहा था, एक तरीके का क्रॉस वोटिंग, यानी कि गठबंधन, एक गठबंधन में आप शामिल हैं और दूसरे गठबंधन के उम्मीदवार को आप समर्थन दे रहे हैं। जेडीयू ने ऐसे दो बार किया है। 2012 में जब एनडीए का पार्ट होते हुए भी उन्होंने यूपीए के उम्मीदवार प्रणब मुखर्जी को समर्थन दिया था और फिर जेडीयू जेडीयू ने ही 2015 में, सत्रह में, माफ़ कीजिएगा, 2017 में महागठबंधन का पार्ट होते हुए एनडीए के उम्मीदवार जो कि वर्तमान में राष्ट्रपति हैं उनका समर्थन किया था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। नवीन पटनायक हालांकि एनडीए के साथ नहीं है वो तकनीकी तौर पर, लेकिन चूंकि द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा की रहने वाली हैं इसलिए उन्होंने एनडीए के उम्मीदवार को समर्थन दिया है। अब आते हैं मुद्दे पर। मुद्दा यह है कि किस प्रकार उम्मीदवारों के को समर्थन देने का क्या का एक मापदंड तय होता है। और जैसे एक उदाहरण स्वरूप आप ले लीजिए जेडीयू को, तो 2012 में जब जेडीयू एनडीए का पार्ट हुआ करता था और उस समय एनडीए ने पीए सांगमा, जो कि पूर्व लोकसभा अध्यक्ष थे, उनको अपना उम्मीदवार बनाया था। लेकिन नीतीश कुमार ने समर्थन दिया यूपीए के उम्मीदवार, और वो जीते भी प्रणब मुखर्जी, क्योंकि उनके बारे में कहा गया कि उनसे काफ़ी अच्छे संबंध हैं हमारे और काफ़ी विद्वान हैं और सब तरीके से सक्षम हैं, इसलिए उन्होंने प्रणब मुखर्जी को समर्थन दिया। अब 2012 में वो समर्थन देते हैं यूपीए के, एनडीए में रहते हुए यूपीए के उम्मीदवार को राष्ट्रपति के तौर पर, और 2013 में वो एनडीए के गठबंधन से बाहर आ जाते हैं। ठीक उसी प्रकार 2017 में वो महागठबंधन में होते हैं, और मैं जेडीयू की बात कर रहा हूं, और उन्होंने समर्थन दिया रामनाथ कोविंद को। उसके पीछे तर्क ये दिया गया कि रामनाथ कोविंद चूंकि बिहार के राज्यपाल हैं इसलिए उनको समर्थन दिया जाए, जबकि उसी चुनाव में बिहार की महिला मीरा कुमार भी विपक्ष की उम्मीदवार थी, लेकिन जेडीयू ने उनको समर्थन नहीं दिया। हालांकि दोनों ही दलित जाति से ही थे, पर मीरा कुमार के साथ ये था कि वो महिला भी थी, तो महिला सशक्तिकरण की आप अगर बात करते हैं तो मीरा कुमार को आपको समर्थन देना चाहिए। लेकिन चूंकि आपको उस समय महागठबंधन छोड़ना था और एनडीए में आना था, इसलिए आपने एनडीए के उम्मीदवार को समर्थन दिया। अब देखिए 2022 में उसी आधार पर द्रौपदी मुर्मू को जेडीयू समर्थन दे रहा है, यानी कि एक तो आदिवासी और दूसरी महिला। तो ये चीज आप 2017 के राष्ट्रपति चुनाव में भी कर सकते थे, जब मीरा कुमार आपके गठबंधन की उम्मीदवार थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब देखिए आरजेडी की बात देखिए, आरजेडी हमेशा दबे कुचले दलित आदिवासी इनकी बात करता है, लेकिन राष्ट्रपति के इस चुनाव में वो समर्थन किसको दे रहा है? यशवंत सिन्हा को। वो यशवंत सिन्हा जो कई एकड़ में उनका हजारीबाग में घर होगा, आईएएस ऑफिसर रहे हैं, पूर्व आईएएस अधिकारी, केंद्र में मंत्री रहे हैं, बड़े हम कह सकते हैं, हालांकि विद्वान हैं, लेकिन कहीं से भी आरजेडी के विचारधारा और सिद्धांत से मेल वो नहीं खाते हैं। चूंकि वो विपक्ष के उम्मीदवार हैं तो आरजेडी उनको समर्थन दे रहा है। तो इन उदाहरणों उदाहरणों से आपको स्पष्ट हो गया होगा कि किस प्रकार राजनीतिक दल अपने सिद्धांत की तिलांजलि देकर अपने राजनीतिक फायदे के लिए राष्ट्रपति के चुनाव में उम्मीदवारों का समर्थन करती है। अब इस बार चूंकि जेडीयू को हालांकि काफ़ी पीछे हंगामा चल रहा था कि आरजेडी के साथ उनका फिर से गठबंधन हो रहा है, लेकिन राष्ट्रपति चुनाव में जिस तरीके से जेडीयू ने एक झटके में समर्थन दिया है, उससे ऐसा फिलहाल तो नहीं लगता है कि BJP और जेडीयू के बीच में कोई गठबंधन टूटने की संभावना है। हालांकि पिछले दिनों देखें तो दोनों के बीच में वाक युद्ध चरम पे है और आज भी आज भी संजय जायसवाल जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं BJP के, उन्होंने एक ऐसा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि मुझे हंसी आती है कि जेडीयू कैसे अग्निपथ योजना की वापसी की मांग करता है, जबकि उसके राज्य में शिक्षा मंत्रालय जेडीयू के पास है और तीन साल का जो ग्रेजुएशन है वो छः सालों में हो रहा है। तो इस तरह वाकयुद्ध चल रहा है, चलता रहेगा, सरकार भी चलती रहेगी। लेकिन इस बीच राजनीतिक दलों का जो स्वार्थीपन है वो भी खुलकर सामने आ जाता है। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।